हिंडू, माई और मेनों हिंडू अपने डर का सामना करता है हिंडू, खड़ा होकर अपने डर का सामना करता है और एक इंच पीछे नहीं रखता है वो शिवजी जैसे अपने डर को निगल जाता है, पी लेता है हिंडूत वादी भाईयों मेनों अपने डर के सामने जुग जाता है अपने डर के सामने वो मथ्था देखता है हिंडूत वादी को उसका डर दुबा देता है और इस डर से उसके दिल में नफरत पैदा होती है दर से नफरत पैदा होती है, गत्सा आता है, क्रोध आता है हिंडू दर का सामने करता है उसके दिल में शानती पैदा होती है उसके दिल में प्यार पैदा होता है उसके दिल में उसके अंदर शक्ती पैदा होती है ये भाई और बेनो हिंदुत वादी और हिंदू के बिषमें फ़रद है मैं आपने आपको ये भाषण क्यों दिया क्योंकि आप सब हिंदू हो हिंदूत वादी नहीं और ये देश हिंदूओं का देश है हिंदुत वादियों का नहीं और आज अगर इस देश में महिंगाई है दर्द है दुक है तो ये काम हिंदुत वादियों ने किया है हिंदुत वादियों को किसी भी आलग में सबता चाहिए जैसे महात्मा गांदी ने कहा मैं सच्चाई चाहता हूँ मैं सच्चाई ढूंडता हूँ मुझे सत्ता नहीं चाहिए वैसे ही ये कहते हैं मुझे सत्ता चाहिए सच्चाई से मुझे कुछ लेना देना नहीं सच्चाई जाए भार में मुझे कुर्सी मिल जाए बस और 2014 से इन लोगों का राज है हिंदुत वादियों का राज है हिंदुओं का नहीं से ये न consumes वादियों का राज है हिंदुओं का नहीं और हमे एक बार फिर इन हिंदु इन हिंदु दछ्वादियों को बहार निकालना है और एक बार फिर हिंदू का राज लाना है हिंदु कॉन जो सबसे घले लगता है हिंदु कॉन जो किसी से नहीं डरता है हिंदु कॉन जो हर धरंग का अधर करता है वो है हिंदु आप हमारे कोई पिशरस्त्र पढ़ लीजिए रामायन पढ़िए माभारत पढ़िए कहा लिखा है किसी कमजोर द्यक्ति को कुचलना है कहा लिखा है मुझे दिखा दो कहीं नहीं लिखा गीता में लिखा है सत्य की लडाई लडो मर जाओ कच जाओ सत्य की लडाई लडो गीता में क्रिशन जी ने अर्जुन से ये नहीं कहा कि अपने भाईयों को सत्य के लिए मारो क्रिशन ने अर्जुन से कहा अपने भाईयों को सच्चाई के लिए मारो ये लडाई भाईयों और बेनों आज हिंदुस्तान में चल रही है